भारत के पहले Delhi से Meerut के बीच बन रहे RRTS corridor के काम ने काफी ज्यादा तेजी पकड़ ली है। जहां पर सबसे लेटेस्ट अपडेट की बात की जाए तो इस corridor के Tunnelling Work को शुरू किया जा चुका है। यहां पर लगभग 90 मीटर tunnel boring machine की मदद से Anand Vihar से Delhi के New Ashok Nagar के बीच में tunnel का निर्माण का काम शुरू किया जा चुका है, जो लगभग 6.6 मीटर diameter का रहने वाला है और यहाँ पर 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से RRTS train operate होंगी। जहां पर national capital region transport corporation का कहना है कि ट्रेनों की उच्च डिजाइन गति के साथ साथ rolling stock को भी काफी एडवांस सिस्टम से तैयार किया जा रहा है, क्योंकि ये भारत की अन्य मेट्रो की तुलना में एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है और इसकी स्पीड भी काफी ज्यादा रहने वाली है। बयासी किलोमीटर इस लंबे corridor को काफी तेजी से कंप्लीट किया जा रहा है, जिसमें टोटल 25 स्टेशन शामिल हैं। जहां पर हाल ही में आई रिपोर्ट से ये पता चला था कि साहिबाबाद के दुहाई के बीच में 17 किलोमीटर की इस रेल को फर्स्ट फेज में खोला जाएगा, यानी मार्च 2023 में इसका 17 किलोमीटर का corridor ओपन होगा, जहां पर सात ट्रायल रन शुरू किए जाएंगे और 2025 तक ये ट्रेन कंप्लीटली पब्लिक के लिए ओपन कर दी जाएगी। जहां पर बात की जाए इस परियोजना में 14,000 से भी ज्यादा कर्मचारी और 1100 से ज्यादा इंजीनियर्स काम कर रहे हैं। जहां पर इस रेल के फर्स्ट फेज के 18 किलोमीटर पुल कंस्ट्रक्शन काम को कंप्लीट किया जा चुका है और इस corridor के 80% न्यू के काम को कंप्लीट भी किया जा चुका है। तो दोस्तों बस एक साल का इंतजार है, एक साल बाद रैपिड रेल दौड़ती हुई नजर आएगी। भारत में ऑपरेट की जा रही वंदे भारत एक्सप्रेस के बाद ये दूसरी सेमी हाई स्पीड ट्रेन होने वाली है, जिसकी रफ्तार वंदे भारत से ज्यादा रहेगी, लगभग 180 किलोमीटर प्रति घंटा। बाकी Delhi और Meerut से कितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। बाकी आपको कोई सवाल है तो आप कमेंट में बेशक पूछ सकते हैं। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।